दोस्तों नमस्कार, स्वागत है चैनल Organic Farmer में। मैं हूं आपका किसान दोस्त nitin kajla. और अभी जो पीछे आपने वीडियो देखी भाई, आप लोगों ने उस वीडियो को इतना प्यार दिया, इतना अच्छे से उसको प्रमोट किया, मैं आपका आभारी हूं। और लगा मुझे कि हाँ वाकई किसानों में जागरूकता है बगीचे को लेके। तो अभिषेक भैया से पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि अब हम बात करेंगे अगली वीडियो में कि अपने को जब फ्रूटिंग आ गई तो इससे अपन दो पैसे कैसे कमा सकते हैं, अपने बाग को कैसे सस्टेनेबल कर सकते हैं और क्या-क्या सावधानियां हम रखें ताकि हमें चार पैसे इसमें ज़्यादा मिले। तो अभिषेक भैया आप बताएं कि जैसे अपना फ्रूटिंग आ गई है और हमने पिक कर लिया या फ्रूट जो हमारा ड्रॉप हो गया, जैसे यहाँ पे आया हुआ है, आ-, अपने आप ऑटोमेटिक आपका ड्रॉप ही होता है सारा, ठीक है।
मैं तो पिक करता ही नहीं हूँ।
तो अब इसको हम, हमने यहाँ पे ये कुछ फू-, पेड़, ये नींबू भी पड़े देखे हैं इस तरह के, अलग-अलग साइज के हैं ये, तो इनको कैसे अपन, अ, अच्छा भाव लेने के लिए क्या करें?
भैया ग्रेडिंग जो है, ग्रेडिंग और शूटिंग वो सबसे मेन होती है कि हमें ग्रेडिंग प्रॉपर तरीके से करनी है, हमें गुडविल बनानी है हमारी कि अपना माल मंडी में जाते ही बिके।
हम्म,
उसके लिए हम ये करते हैं कि यदि बिल्कुल छोटे साइज़ का नींबू है जिसे हम गोली बोलते हैं, यानी 10 ग्राम 15 ग्राम का अगर नींबू है तो हम उसे अलग निकाल देते हैं। यदि कोई नींबू दागी नींबू है, जैसे कैंकर का दाग लग गया है या थ्रिप्स की वजह से कोई ऊपर से स्क्रैच वगैरह, स्क्रैच वगैरह आ गया है, तो उसे हम अलग निकाल देते हैं और प्रॉपर अप्रोप्रिएट एक साइज़ के नींबू जो हैं अच्छे पके हुए पीले वो अलग रखते हैं।
ओके,
जैसे इसमें ये छोटा नींबू है या ये छोटा नींबू, ये तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ये सारे नींबू चलेंगे।
हम्म, ये दोनों छोटे, हाँ ये, हाँ ये सब चलेगा,
ये छोटा नींबू है, इसे हमें अलग करना है। ये भी बिकता है, 5-7 रुपए किलो कम बिकेगा, लेकिन इससे मंडी में आपकी गुडविल रहेगी कि फला आदमी का माल जो है वो बिल्कुल अच्छे से आता है। जैसे अभी मैं मेरा बताता हूँ, मेरा थैली पैक होकर के जाती है, 17 किलो की थैली मैं खुद तोल करके भरता हूँ और टैप लगा करके रखता हूँ, उसमें से एक भी नींबू निकलने की गुंजाइश नहीं रहती है।
हाँ।
मेरी गाड़ी में मंडी में नहीं पहुँचती, उसके पहले सारा माल जब गाड़ी से नहीं उतरता उसके पहले पहले बिक जाता है। कितनी थैली है कि भाई 20 थैली है, तो जितने भी ग्राहक होते हैं अपने आप आपस में डिवाइड कर लेते हैं और बहुत ज़्यादा तेज़ी होती है तो बोली लग जाती है और जो ज़्यादा रेट देने वाला होता है उसे मिल जाता है। तो ग्रेडिंग में एक ही ध्यान रखना है कि हमें जानबूझ करके ख़राब माल, छोटी साइज़ का माल, यदि नींबू ज़्यादा पक गया, पिलपिला हो गया, दब रहा है तो उसे नहीं रखना है। इतना सा विशेष ध्यान रखना है। जानबूझ करके हमें अपनी तरफ से बेईमानी नहीं करनी है, सीधे शब्दों में ये कहें तो, तो अपने आप हो जाएगा वो।
अच्छा भैया, अ, अपन ने पैकिंग कर ली और आपने ये मेंशन करा कि आप तोल के भेजते हैं, तो इसका क्या लाभ है?
बिल्कुल। <laughs> बहुत बड़ा लाभ है।
हम्म,
नींबू का एवरेज भाव जो है सर्दियों में रहता है 20 से 25 रुपए किलो, जैसे इस साल 22 रुपए किलो से नीचे नहीं गया।
हम्म,
अ, मुझे जो एवरेज भाव मिलता है नींबू का वो 40 से 50 से 60 रुपए किलो के बीच में मिलता है।
हम्म,
अब यदि 40 रुपए किलो भी नींबू बिक रहा है, 17 किलो की मेरी पैकिंग होती है और जब भाव तेज़ रहता है तो मेरी 8 किलो की पैकिंग रहती है, 2 पैकिंग रहती है।
हम्म, ओके जी,
अ, यदि 30-40 रुपये भाव है तो 17 किलो थैली में पैक रहता है और चालीस पचास साठ सत्तर रुपये भाव हो तो 8 किलो में नींबू पैक करता हूँ। अब मंडी में सिस्टम ये होता है कि यदि आपने बिना तोल के भरा है और आपकी उस थैली में 8 किलो 900 ग्राम नींबू है तो भी आपको 8.5 किलो का पैसा मिलेगा।
हम्म,
8 किलो 400 ग्राम नींबू है आपका तो आपको 8 किलो का पैसा मिलेगा, यानी आपका ऊपर का 400 ग्राम नींबू जो है वो चले गया।
जी भैया,
इन ऑल एवरेज सारी थैली में अगर एवरेज लगाएं तो कम से कम भी ढाई सौ से तीन सौ ग्राम नींबू जो वो आपका फ्री में जाता है।
आ,
अब चालीस रुपये किलो भी यदि आपका नींबू बिक रहा है, उसमें आपने ढाई सौ ग्राम नींबू दे दिया, यानी दस रुपये का नींबू दिया।
हम्म।
अब दस रुपये का नींबू आप फ्री दे रहे हैं, उसके बजाय ज़्यादा अच्छा ये है कि आप दो तीन रुपये की थैली लगा दीजिए और पच्चीस तीस पैसे की टैप लगा दीजिए और उसे बेच दीजिए, तो आपका कम से कम सात रुपये का फ़ायदा एक थैली पे होगा। अब यदि आपने बीस थैली भी मंडी में ले गए आप, सात रुपये थैली से भी आपका एक सौ चालीस रुपये का फ़ायदा होता है, तो मैं समझता हूँ मेरी गाड़ी का डीजल निकल जाता है, या मेरे एक आदमी की आधे आदमी की लेबर निकल जाती है, या मेरा अपना खुद का नाश्ते का खर्च निकल जाता है।
हम्म।
यूँ मान लीजिए मैं शहर जाता हूँ, कुछ ना कुछ पैसा कहीं ना कहीं से तो बचता ही है, तो वही करना चाहिए।
बराबर, सही सही सही। जी।
दूसरी बात, एक अलग ही ब्रांड बनता है कि यार इस बंदे का माल बिल्कुल हमेशा वज़न एक्यूरेट आता है, इसका वज़न माल हमेशा बिल्कुल ओके आता है, थैली बिल्कुल पेक आती है, सेफ आती है, मंडी से भी कोई बीस पच्चीस पचास किलोमीटर दूर ले जा रहा है अपने गांव में बेचने के लिए, तो वो बड़ी सेफ्टी से ले जा सकता है।
हम्म। हम्म।
ये सारा फ़ायदा रहता है।
अच्छा, अब मुझे ये बताइए कि कुछ साथी क्योंकि आपको जानते हैं और अचार किंग के नाम से हमारे अभिषेक भैया फेमस हैं और पिछली वीडियोस में आप लोगों का इतना प्यार मिला जो हमने पाँच छः सात महीने पहले बनाई थी, तो अचार का बहुत अच्छा काम उस समय भी था भैया का, अब और थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया है।
पिछली वीडियो पिछली वीडियो आने के बाद में अचार का बहुत सारी मेरी सेल बढ़ी है।
हाँ।
जिन लोगों ने वीडियो देखा उन लोगों ने मुझसे अचार मंगवाया है, और एक बार अचार मंगवाने के बाद में उन्होंने फिर से रिपीट ऑर्डर दिया है।
हाँ। मेरे को उल्टा फ़ोन करके वो बोलते हैं कि भैया आपकी वीडियो हमने देखी, अभिषेक भैया ने बहुत अच्छे से अटेंड किया हमें और बहुत क्विक सर्विस के साथ में प्रॉपर एकदम शानदार पैकिंग में और हमको भेजा, एकदम लीक प्रूफ आया, बहुत अच्छा बॉक्स का भी पैकिंग आप करते हैं प्लास्टिक बॉक्स का, उसका बहुत अच्छे फीडबैक आए और लोग मतलब नेगेटिव में कुछ कोई आ, पोस्ट ऑफिस वाला डैमेज कर दे वो एक अलग चीज़ है, लेकिन भैया के 99% कस्टमर्स मुझे सेटिस्फाइड लगे।
पोस्ट ऑफिस से भेजने की मैं कम से कम कोशिश रखता हूँ।
हाँ।
ठीक है, भारतीय डाक विभाग है, बुराई तो नहीं करना चाहता हूँ मैं, ऑल ओवर इंडिया में हर रूरल एरिया में हर जगह उसकी पहुँच है।
हम्म।
तो यदि कोई शहर वाला साथी मुझसे अचार मंगवाता है तो मैं कोरियर के थ्रू ही भेजता हूँ, और यदि कोई रूरल एरिया में बिल्कुल इंटीरियर में है जहाँ से वो पाँच सात किलोमीटर दूर जा कर के भी कोरियर से डिलीवरी नहीं ले सकता है, तो मैं उसे भारतीय डाक विभाग द्वारा पार्सल पैक कर करके जो है भेज देता हूँ।
हम्म।
पार्सल जो मेरा पैक होता है वो फूड ग्रेड प्लास्टिक पाउच जो आता है, जैसे आप बाज़ार में मल्टीनेशनल कंपनीज़ के नमकीन के पाउच, अचार के पाउच जो देखते हैं, उसी तरीके का मैं पाउच पैक करता हूँ।
हम्म।
मैंने सीलर मशीन ला रखी है, उस पाउच को मैं सील कर देता हूँ।
जी हाँ।
उसके बाद में मैं उस पाउच को फिर से प्लास्टिक बॉक्स में रखता हूँ और उस प्लास्टिक बॉक्स को टेपिंग करके और एड्रेस वगैरह लिख करके और फिर मैं उसे कस्टमर को अचार को भेज देता हूँ।
जी। पहुँचता तो वो एकदम सुरक्षित पहुँच।
हाँ, नाइन्टी एट परसेंट सेफ पहुँचता है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आती है।
अच्छा भैया, जैसे जिन साथियों की रुचि बन रही है अचार में, तो ये मंडी वर्सेस अचार अगर कोई कर सकता है तो क्या सिनेरियो आप मान के चल रहे हैं कि भाई मंडी में क्या अपने को मिल रहा है और अचार बेच के थोड़ी सी मेहनत करके तो अपन क्या ले सकते हैं ऑन एन एवरेज?
भैया मंडी मंडी और अचार का दोनों का कोई कंपैरिजन ही कंपैरिजन ही नहीं है, कोई कैलकुलेशन ही नहीं है। मतलब मंडी में आपको एक फ़िक्स रेट मिलेगा, आपको माल बेचना है, अचार में आपको अच्छा रेट मिल जाएगा। जैसे मैं मेरा एग्जांपल देता हूँ कि यदि मैं अपने बगीचे का टेन परसेंट भी अचार के रूप में बेच पाता हूँ तो मुझे फिफ्टी परसेंट नींबू के बराबर कीमत मिल जाती है।
हम्म।
तो यानी आपने माल तो अपना टेन परसेंट खपाया और कीमत जो है वो आपने फिफ्टी परसेंट तक प्राप्त कर ली।
हम्म।
और बस यही है, पोस्ट हार्वेस्टिंग तो हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा और मैं करता हूँ और मेरा काफ़ी अच्छा चल रहा है। फर्स्ट ईयर मैंने दो सौ ढाई सौ किलो करीब अचार बेचा था, सेकंड ईयर मेरा पाँच सौ छः सौ किलो पे गया।
जी। हम्म।
इस साल मैं अब तक तेरह सौ किलो अचार बेच चुका हूँ और अब देखिए आगे क्या होता है।
क्या बात है भाई, वाह, बहुत बढ़िया। अच्छा भैया, तो जो अपन जो अचार बनाते हैं, जैसे कोई हमारा अचार लेना चाह रहा है कोई साथी, तो अचार बनाते हुए हम किन किन चीज़ों की सावधानियां करते हैं?
जी। जी।
पैकिंग और कुरियर की हमने चर्चा कर ली, तो अचार बनाते समय जैसे मुझे तो पता है आंटी जी कितना उससे बनाती हैं, और हमने वो अचार वही सेम मेथड आंटी जी से पूछ के, भैया की मम्मी से पूछ के, भाभी जी से पूछ के और दूसरी जगहों पे बनाने की कोशिश भी करी, पर भाई वो जो उनके हाथों का जो स्वाद है ना, वो कहीं नहीं मिला।
जी जी। कोई नहीं।
वो स्वाद तो फिर यही है।
नहीं बन पाता है, क्या पता इसमें क्या होता है, मैं भी नहीं समझता हूँ, लेकिन कहते हैं ना कि हाथ में स्वाद होता है।
हाँ। जी जी।
मुझसे भी काफ़ी जने पूछते हैं भैया नींबू हमारे पास में भी आप हमें रेसिपी बता दीजिए।
भैया तुरंत बताते हैं।
मैं बिल्कुल रेसिपी बताता हूँ, ग्राम में बताता हूँ कि कितना अजवाइन डालना है, इतने ग्राम सौंफ डालनी है, इतने ग्राम चीनी डालनी है, इतने ग्राम नमक डालना है, इतना नींबू लेना है, नींबू को इतने पीस करना है, इस तरीके से उबालना है, पानी बिल्कुल नहीं लगना चाहिए, सारी सावधानियाँ वगैरह टोटल सारी चीज़ें बताता हूँ।
हाँ। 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 हाँ।
लेकिन टेस्ट सबका अपना अपना होता है, वो बैठ नहीं पाता है।
वो स्वाद नहीं आ पाता, बिल्कुल बिल्कुल।
वापस से आता भी है कि यार भैया आपने बड़े ईमानदारी से मुझे सारी चीज़ें बता दी, लेकिन टेस्ट वो नहीं बैठ पाया, उसका क्या कारण है।
हाँ हाँ।
कुछ तो मेरी नींबू की क्वालिटी इतनी शानदार है, इसके अंदर रस इतना अच्छा है और इसका छिलका इतना पतला है कि अचार के लिए सबसे बेस्ट किस्म है, तो इसका अचार वैसे भी बहुत शानदार बनता है।
जी। हम्म। ओके। हाँ, किस्म मैं बता दूं, पिछली किस्म वीडियो में भी ध्यान नहीं दे पाए, ये देसी कागजी नींबू है, जिन्होंने पुरानी वीडियो देख रखी है उनको मालूम है। और आ, उसके ऊपर तो पूरा जानकारी आपको पुरानी वीडियो आई बटन पे मैंने लगा दी है, उसमें सारी जानकारी आ गई है, आप उसको देख लो। अच्छा भैया, तो अचार बनाते कैसे बनाते हैं अपन, सावधानी क्या क्या रख सकते हैं, एक एक मिनट में जल्दी से।
एक मिनट में जल्दी से बताता हूँ। अचार में सबसे पहले बिल्कुल फ्रेश नींबू, जिसे हम छाप का नींबू बोलते हैं या जो बिल्कुल फ्रेश नींबू है, हम केवल वही सेलेक्ट करते हैं, उन्हें बिल्कुल साफ धो करके सुखा देते हैं, बिल्कुल पूरा सूख जाएगा।
हाँ। हम्म।
उसके बाद में एक नींबू के हम आठ पीस करेंगे और यदि बड़ा नींबू है तो बारह पीस भी करेंगे, यानी खाने लायक साइज़ होनी चाहिए नींबू की, वो लेते हैं।
ओके। हम्म। हम्म।
शुद्धता का पूरा ध्यान रखते हैं। सारा काम मैं, मेरी श्रीमती जी और मेरी माता जी, हम तीनों मिल कर के ही करते हैं। नींबू धोने तक का काम जो है वो खेत की लेबर कर लेती है, उसके बाद में नींबू घर पर आ जाता है, उसके बाद में सारा काम हम लोग खुद करते हैं।
हम्म।
शुद्धता का पूरा पूरा ख्याल रखते हैं और सारे मसाले जो है तकरीबन घर के होते हैं और ऑर्गेनिक का प्रयास करते हैं। अभी पहले जो मैं अचार चीनी का बनाता था, लेकिन अभी मैंने चीनी को बंद करके और मिश्री का अचार बनाना शुरू कर दिया है।
हम्म। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
चीनी बंद कर दी है, चीनी बहुत ज़्यादा नुकसान करती है, मिश्री में चीनी के मुकाबले बहुत कम केमिकल होते हैं, तो बाज़ार से धागे वाली बड़ी वाली मिश्री लेता हूँ, उसे पिसवा लेता हूँ और अब मैं अचार में मिश्री का प्रयोग कर रहा हूँ।
हाँ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो भाई साथियों, आपने देखा, जाना, समझा कि किस तरह से छोटी-छोटी बातों का ध्यान रख के हम अपनी, जैसे भैया ने वो एक आधा किलो डेली वाला जो बात बताई, आधा किलो एक थैली में बचाने वाली बात बताई, तो डेढ़ सौ दो सौ रुपये अगर डेली के उसमें भी बच गए तो ऐसा कहा जाता है कि a single penny saved is a single penny earned. अगर हमने दो रुपये बचाए हैं तो दो वो दो रुपये हमारी कमाई है। तो कहाँ कहाँ बचाए, कैसे ग्रेडिंग करनी है, अगर अपन इन दोनों को एक साथ मिला के बेचेंगे तो भाव हमारा डाउन जाएगा, लेकिन अगर इसको अलग बेचेंगे, इसको अलग बेचेंगे तो इसमें जो डाउन जाएगा वो इसमें ज़्यादा बचेगा।
शनिवार के दिन ये इससे भी तेज़ बिकता है।
हम्म।
सोच को बदलने की ज़रूरत है। आप छोटा नींबू जो है शनिवार के दिन बेचो, नींबू मिर्ची में जो काम में आता है इंडिया में, शनिवार के दिन ये इससे भी इसका पैसा ज़्यादा मिलता है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ, इसका पैसा ज़्यादा मिलता है, ज़्यादा होता है ये।
थैली एक ही होती है तीस पैंतीस थैली में, लेकिन बिल्कुल ज़्यादा मिलता है पैसा।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। तो भाई वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, कोई भी सवाल है आपके आप पूछ सकते हो। और हाँ भैया, अगर कोई भाई नींबू अचार मंगाना चाहता है तो वो कैसे आपसे संपर्क कर सकते हैं?
आप मेरा व्हाट्सएप नंबर मेंशन कर दीजिए,
मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, स्क्रीन पे भी भैया का व्हाट्सएप नंबर चल रहा है।
जो भी जो भी अचार मुझसे मंगवाना चाहता है वो मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकता है, अचार का ऑर्डर दे सकता है, रेट्स की जानकारी ले सकता है, क्वालिटी की जानकारी ले सकता है, अपना complete postal address with pin code number मुझे देंगे तो उनके घर पे पार्सल हो जाएगा, होम डिलीवरी मिल जाएगी।
हाँ। हम्म। हाँ। बहुत बढ़िया भाई। तो आ, खाओ एकदम शुद्ध अचार, उगाओ बहुत शानदार नींबू और प्रैक्टिस भैया की करो तो बहुत कम खर्चे में बहुत अच्छा उत्पादन नींबू का भैया ले पा रहे हैं। आ, मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं भैया को। और ऐसे ही मुकेश से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, मुझे ललचा ललचा के बार बार इधर बुलाता रहे और मैं आता रहूं, देखता रहूं, आपको रेगुलर अपडेट देता रहूं।
धन्यवाद,
तो जिन साथियों ने इतनी सारी शंकाएं बताई थी उनकी सारी शंकाएं मेरे हिसाब से ख़त्म हो गई होंगी। फिर भी अगर कोई शंका बनती है तो भाई कमेंट करो और बने रहो चैनल के साथ में। वीडियो अच्छी लग रही है लाइक करो, शेयर करो और अगली वीडियो में जल्दी आओ, इंतज़ार करो, फिर लाता हूँ ऐसी एक और वीडियो। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।
नमस्कार।